नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बात फिर हमारे इस चैनल मिट स्पिरिक में शनिवार को नहीं खरीदनी चाहिए ये चीजें एक शनिवार के दिन शनी से संबंधित चीजें खरीदने से बचना चाहिए माना जाता है कि इससे जिन्दगी में आर्थिक संकट और अन्य कई तरह की परिशानिया आती है इस दिन शनी से संबंधित चीजों का दान करना बहुत अच्छा होता है हालांकि बहतर होगा कि इन्हें शनिवार से पहले ही खरीद कर रख लें दो शनिवार के दिन लोहे का कोई सामान नहीं खरीदना चाहिए इस दिन लोहा खरीदना अशुब माना जाता है लोहे को शनी की धातु माना जाता है मान्यता है कि इस दिन लोहा खरीदने से शनीदेव नाराज हो जाते है वहीं शनिवार के दिन लोहे का दान करना शुब होता है तीन शनिवार के दिन शनी देव को सरसों का तेल चड़ाने की परंपरा है हालांकि शनिवार के दिन तेल खरीदना अच्छा नहीं माना जाता है शनिवार के दिन सर्सों का तेल खरीदने जीवन में कई तरह की परिशानिया आ सकती है शनिवार के दिन सर्सों का तेल खरीदना रोगकारख भी माना जाता है चार शनिवार के दिन उड़त की दाल का दान करना उत्तम होता है लेकिन इस दिन इसे खरीदना अशुभ माना जाता है अगर आपको उड़त की दाल खरीदनी ही है तो इसे एक दिन पहले ही खरीद कर रख ले पांच शनिवार के दिन कोईला खरीदना भी अच्छा नहीं माना जाता है मान्यताओं के अनुसार शनिवार के दिन कोईला खरीदने से शनी दोश लगता है इसकी वजह से हर काम में रुकावट आती है इसके अलावा इस दिन काजल, कैंची और जाडू खरीदना भी अशुब माना जाता है छे आज के दिन नमक खरीदने से भी बचना चाहिए माना जाता है कि शनिवार के दिन नमक खरीदने से घर के सदस्यों पर कर्स चड़ता है इसकी वजह से घर की आर्थिक स्थिती खराब होती है अगर आपको नमक खरीदना ही है तो इसे शनिवार के अलावा किसी और दिन खरीदे साथ शनिवार के दिन काले रंग का कपड़ा खरीदना अशुब माना जाता है हाला कि इस दिन काला कपड़ा पहनना और दान करना बहुत अच्छा माना जाता है कहा जाता है कि इससे आप शनी की बुरी नजरों से बचे रहते हैं